So hello everyone, this is Shivangi Kashyap and welcome back to the channel. तो आज के video में हम रिव्यू करने वाले हैं ADP college का। तो बहुत ढूँढने के बाद, बहुत सोचने के बाद फाइनली मैं ADP college का रिव्यू लेकर आई हूँ। और ADP college की अगर मैं बात करूँ तो मैं खुद एक ADP college की स्टूडेंट हूँ, फोर्थ सेम Physics Department से। तो यार इस video में मैं जो भी बात करूँगी वो यार तगड़ी लेवल की बताऊँगी, कोई भी फालतू की बात नहीं करूँगी, ठीक है। तो ADP college की डिटेल रिव्यू का तुम यूट्यूब में कोई भी Video देख लो, इससे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन तुम्हें किसी और के Video में नहीं मिलेगी। तो बहुत सारी रिसर्च करने के बाद, बहुत ढूँढने के बाद और मेनली खुद के एक्सपीरियंस से जो डिटेल्स मुझे मिले हैं उसका मैंने ऑलरेडी एक पीडीएफ बना के रखा है। तो जो मेन पॉइंट्स है हम उसी के ऊपर डिस्कस करेंगे अभी। तो अगर इस रिव्यू के बदले में तुम मुझे thank you देना चाहते हो तो यार Video को लाइक कर देना और चैनल को subscribe कर देना, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो Video देखते हैं बट subscribe नहीं करते, तो यार दिल से बुरा लगता है। And please subscribe to my channel. तो Video को स्टार्ट करते हैं अभी। तो ये है यार ADP college, ये फ़ोटो है उस इंसान की, उस व्यक्ति की जिसके नाम पे ये कॉलेज बना है, आनंदराम ढेकियाल फुकन। और ये फ़ोटो भाई मैंने खुद ली थी बहुत टाइम पहले। तो यार बात करें अगर Campus की तो ADP college, अ, मेनली आपको यूजी एंड पीजी का कोर्स प्रोवाइड करती है। यूजी मतलब अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन। बेसिकली आप इसे यूजी का कॉलेज कह सकते हैं क्योंकि पीजी का कोर्स ज़्यादातर सब्जेक्ट में अवेलेबल नहीं है इस कॉलेज में। और Campus की बात करूँ तो Campus पूरा हरियाली से भरा हुआ है, बहुत सारे पेड़ हैं। तो, तो जैसे ही आप कॉलेज में एंट्री करेंगे आपको देखने को मिलेगा वो नज़ारा कैसा है। कॉलेज की एस्टैब्लिशमेंट की बात की जाए तो कॉलेज स्टैब्लिश्ड हुई थी 1959 में एंड ऑलमोस्ट 64 से 65 इयर्स हो चुका है। और तो अगर लोकेशन की बात करूँ, लोकेशन है R R B road south Harbagaon, जो कि नौगांव डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है। और इसका पिन कोड आप देख सकते हैं स्क्रीन पे 782002। और बाकी कॉलेजेस की तरह ADP college भी जी यू से एफिलिएट करता है, यानी कि गुवाहाटी यूनिवर्सिटी से एफिलिएट करता है। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो अगर आपने किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से अपना ट्वेल्थ कंप्लीट किया हो तो आप एलिजिबल है इसमें एडमिशन लेने के लिए। देखो यार, Cut off marks की मैं बात ढंग से कर नहीं पाऊँगी क्योंकि जो Cut off marks है वो हर साल बदलता रहता है। क्योंकि मान लो टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में अगर फोर्टी टू फोर्टी फाइव हुआ, उसके बाद फिफ्टी, फिफ्टी फाइव ऐसा होता है और हर साल जो है वो अप डाउन होता रहता है। तो इसके बारे में हम खास कर बात नहीं कर पाएँगे। बट मान लो अगर तुम्हारी परसेंटेज, मान लो अगर तुम्हारी परसेंटाइल फिफ्टी परसेंट के आसपास आती है तो यार तुम्हें डेफिनेटली सीट यहाँ पे मिल सकती है, बट वो डिपेंड करेगा तुम कौन से स्ट्रीम में लेना चाहते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं ranking की। तो कॉलेज की ranking की मैं बात करूँ 2016 में नाक, जिसे हम कहते हैं national assessment and accreditation council, उसकी तरफ से ए ग्रेड मिल चुका है। बट अनफॉर्चुनेटली हम इस साल उस ग्रेड को कंटिन्यू कर नहीं पाए हैं। बट I hope कि आने वाले टाइम में हम फिर से उस ग्रेड को कंटिन्यू कर पाए।
तो नेक्स्ट ranking की अगर मैं बात करूँ देन 2020 में इसे ministry of science and technology की तरफ से स्टार कॉलेज का टाइटल भी मिल चुका है। और ऐसे बहुत सारे रैंकिंग्स है इस कॉलेज की, मैं तो इस Video में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि Video बहुत लंबी हो जाएगी बाद में। और fee structure की बात करें तो यार सबसे सबके लिए बहुत ही घटिया चीज़ है ना। बट ADP college की अगर fee structure की बात करें तो यार बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आता है। अगर मैं बात करूँ साइंस आर्ट्स वाले की, पहले आर्ट्स की बात करते हैं, ठीक है। उन, अगर आर्ट्स की बात करें तो बैचलर ऑफ आर्ट्स में जो लोग एडमिशन लेने वाले हैं उनके लिए फ़ी admission fees लगभग फोर थाउजेंड से फाइव थाउजेंड के आसपास होती है। और जो साइंस वाले हैं, बी, बी एस सी वाले, जिसमें सॉरी जो बी एस सी में एडमिशन लेने वाले हैं, तो उनके लिए fee structure तुम्हारा लगभग फाइव थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड के अराउंड आता है। अगर मैं बात करूँ मेरे एडमिशन के टाइम पे टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में जब मैंने एडमिशन लिया था उस टाइम पे साइंस की admission fees लगभग फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड समथिंग ऐसा कुछ था, तो लगभग मान लो फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास आता है, ठीक है। बी सी ए और बी कॉम वालों के लिए वही सेम होगा, सेवन थाउजेंड के नीचे, तो सेवन थाउजेंड के ऊपर admission fees यहाँ पे नहीं होता है। अब अगर सवाल करोगे कि ADP college में फ्री एडमिशन होता है क्या, तो यार डेफिनेटली होता है फ्री एडमिशन। और किन के लिए फ्री एडमिशन होता है वो भी आपको बताएंगे Video में। तो बेसिकली जिनके पेरेंट्स की एनुअल इनकम दो लाख के नीचे आता है, मान लो डेढ़ लाख या फिर वन लाख एटी थाउजेंड ऐसा कुछ होता है ना, दो लाख के नीचे, तो उनके लिए एडमिशन जो है वो फ्री होती है। एग्जैक्ट आप फ्री भी नहीं बता सकते क्योंकि जो एडमिशन के टाइम पे जो आप रिसीट काटते हैं तो जो कॉलेज के फेस्ट वगैरह होता है ना, कल्चरल प्रोग्राम वगैरह, तो उसके लिए एक छोटा सा पेमेंट आपको करना पड़ता है, वो हो गया आपके फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। और इन और फ्री एडमिशन के लिए आपको बस इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, और जिस साल पे आप एडमिशन लेने वाले हैं उसी साल का इनकम सर्टिफिकेट चाहिए आपको, वरना कॉलेज एक्सेप्ट नहीं करता है। तो बात करते हैं अभी departments की, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि जब आप एक कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो बेसिकली आपको आप ये देखते हैं ना कौन-कौन से सब्जेक्ट में अवेलेबल है यूजी का कोर्स, तब आप एडमिशन लेंगे अगर आपके पसंदीदा सब्जेक्ट में आपको सीट मिलती है। तो हमारे कॉलेज में अगर आर्ट्स की बात करें तो आर्ट्स में कौन-कौन से सब्जेक्ट अवेलेबल है, तो यहाँ हो गया Assamese, Arabic, education, Bengali, English, economic, history, pol science and philosophy. तो ये ऐसे नौ सब्जेक्ट हैं जिनके साथ आप बैचलर ऑफ आर्ट्स में एडमिशन ले सकते हैं। बात करते हैं अभी साइंस की। तो साइंस की मैं अगर बात करूँ देन साइंस में है आपका physics, botany and zoology, chemistry, maths, geography, statistics, computer science, herbal science and technology. और यहाँ पे भी ऐसे नौ सब्जेक्ट हैं जिन जिनमें आप बैचलर ऑफ साइंस में एडमिशन ले सकते हैं। जो ये कंप्यूटर साइंस है वो बेसिकली बी सी ए में आता है, वो मैंने साइंस में डाल दिया था। तो अब बात करते हैं कॉमर्स की। तो मैंने जितने भी रिसर्च किया है और जहाँ तक मुझे पता है तो कॉमर्स का मुझे बस दो ही ऐसे Department मिले हैं जहाँ पे तुम एडमिशन ले सकते हो। एक हो गया पहला अकाउंटेंसी और दूसरा मैनेजमेंट। तो ये हो गया हमारे departments कॉलेज के। कौन-कौन से, अ, पार्ट में कौन कौन से सब्जेक्ट अवेलेबल है, arts, science, BCA and commerce वालों के लिए, वो सब आपको मैंने बता दिया है अभी। तो video में आगे बात करते हैं। तो देखो यार, अगर मैं कोर्स करिकुलम और क्लासेस की बात करूँ तो क्लासेस काफ़ी हद तक सही होता है, क्योंकि तुम ज़्यादातर क्लासेस बंक नहीं मार सकते यहाँ पे। और तुम्हारी अगर, क्योंकि तुम्हारी अगर अटेंडेंस की परसेंटेज परसेंटाइल जो होती है ना, अगर वो सेवेंटी फाइव परसेंट के नीचे आता है तो तुम्हें एग्ज़ाम में बैठने को नहीं मिलता है। तो अगर सेवेंटी फाइव परसेंट के नीचे आ जाती है तुम्हारी अटेंडेंस की परसेंटाइल, तो तुम्हारी लग जाती है यहाँ पे एन सी डी सी। अब जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने ट्वेल्थ क्लियर कर लिया हो, उनके लिए मैं बता देती हूँ ये एन सी डी सी है क्या। पहला तो एन सी हो गया तुम्हारा नॉन कॉलेजिएट। अगर तुम्हारी अटेंडेंस की percentile six sorry seventy five percent के नीचे आती है, तब तुम्हारी लग जाती है यहाँ पे एन सी। और डी सी हो गया तुम्हारा डिसकॉलेजिएट। अगर तुम्हारी परसेंटाइल सिक्सटी फाइव परसेंट के नीचे आती है तो तब तुम्हारी लगती है डी सी। और अगर तुम्हारी डी सी लग जाती है तो तुम्हें बिल्कुल भी एग्ज़ाम में बैठने को नहीं मिलेगा। तो एन सी डी सी लगने पर क्या करोगे तुम? तो अक्सर क्या होता है, ज़्यादातर कॉलेज में तुम्हें फ़ाइन भरनी पड़ती है। वो फ़ाइन डिपेंड करता है कि तुमने कितने क्लासेस बंक किए हैं, कितने क्लासेस में अटेंडेंस तुम्हारी मिस है और कितने सब्जेक्ट में है, उस पर डिपेंड करके तुम्हें फ़ाइन भरना पड़ेगा। और मान लो अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी रही, तुम्हारी डीसी लग जाती है, फिर भी तुम्हें एग्ज़ाम में बैठने को मिलता है, तो तुम्हारा अगर तुम्हारी किस्मत ख़राब रही तुम्हें बिल्कुल भी एग्ज़ाम में बैठने को नहीं मिलेगा। सो I suggest कि अगर तुम कॉलेज लाइफ अपनी स्टार्ट करने वाले हो तो ये एन सी डी सी से दूर रहो और क्लासेस कंपलसरी अटेंड करो, ठीक है। आगे स्पोर्ट्स की, स्पोर्ट्स में कौन कौन सी फैसिलिटीज़ है। तो जैसे ही तुम कॉलेज में एंट्री करते हो, प्रवेश करते हो कॉलेज में, तो कॉलेज के राइट साइड में तुमको दिखेगा हमारा इंडोर स्टेडियम, जिसके अंदर तुम्हें बैडमिंटन कोर्ट हो गया, टेबल टेनिस हो गया और दो जिम खाने भी है कॉलेज में, जिन जो एक ग्राउंड फ्लोर पे है और एक फर्स्ट फ्लोर पे है। तो ये हो गए तुम्हारे इंडोर के फैसिलिटीज़। बाकी आउटडोर में भी बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं जो कि कॉलेज में अवेलेबल है। नेक्स्ट बात करते हैं अभी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी की। अगर तुम इंटरेस्टेड हो N C C and N S S join करने के लिए तो हमारे कॉलेज में दोनों अवेलेबल है। अगर बात करें एनसीसी की तो तुम्हें स्क्रीन पे देखी देख ही रहा होगा कि बहुत आ, कुछ डिटेल्स है जो एनसीसी के बारे में लिखा हुआ है, वो मैं नहीं पढ़ूँगी, वो तुम खुद पढ़ लेना, ठीक है। मैं बस जो पॉइंट्स है उसी के बारे में बताऊँगी तुम्हें। तो जो लोग डिफेंस एस्पिरेंट है और इन फ्यूचर डिफेंस ज्वाइन करने वाले हैं, वो लोग एनसीसी ज्वाइन कर सकते हो। जो एडमिशन का टाइम होता है ना, उससे पहले तुम्हें एनसीसी की डिटेल्स कॉलेज में पूछना पड़ेगा, किसी से जानकारी लेनी होगी और तब जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसके बेसिस पर एनसीसी में सिलेक्शन होता है यहाँ पे। और एनएसएस की अगर मैं बात करूँ, जो है नेशनल सर्विस कैंप, ये बेसिकली क्या होता है, जो सोशल सर्विस है, सोशल वर्क करते हैं, वो एनएसएस ज्वाइन करते हैं। मानो किसी विलेज को एडॉप्ट करना हो या फिर किसी स्लम एरिया को एडॉप्ट करना हो या फिर किसी स्कूल वगैरह हो गया जो कि बहुत लोअर लेवल की स्कूल्स होती है कहीं पे, उनको एडॉप्ट करते हैं और एनएसएस की तरफ से इस हेल्प प्रोवाइड किया जाता है। वो हेल्प मानो फाइनेंशियल हो गया, फूड प्रोवाइड में हो गया, इसी तरह के हेल्प जो है वो एनएसएस वाले कॉलेजेस की तरफ से करते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं अभी फेस्ट के बारे में। कौन कौन से कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं हमारे कॉलेज में वो आपको बताते हैं।
पहला तो हो गया हमारा इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम जो कि बेसिकली फ्रेशमैन के लिए होता है। और दूसरा हो गया हमारा College week, तो ये सबसे ज़्यादा ज़्यादा लंबा चलता है, फोर टू फाइव डेज़ होता है College week. और College week में तुम्हारा स्पोर्ट्स कंपटीशन हो गया, outdoor indoor, dance, singing, modelling, drama etcetera etcetera सब कुछ यहाँ पे होता है। तो अगर तुम इंटरेस्टेड हो इनमें से किसी में ज्वाइन करने के लिए तो College week आने पर तुम इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। और इसके अलावा भी बहुत सारी फेस्ट है जो कि साल में कुछ महीने बाद होता ही रहता है, तुमको कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो video लंबी होती जा रही है, जल्दी से ख़त्म करते हैं इसको। और बात करते हैं अभी इस hostel फैसिलिटीज़ की। जो स्टूडेंट्स hostel में रहने वाले हैं, hostel के बारे में जानना चाहते हैं, तो मैं उनको बता दूं कि अगर तुम्हें hostel में सिंगल सिंगल बेड वाले रूम चाहिए तो तुम्हें बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि हमारे कॉलेज में सिंगल बेड वाले रूम अवेलेबल नहीं है। जो डबल बेड और ट्रिपल बेड वाले रूम है वो ही बस अवेलेबल है। बात करें अगर hostel फ़ीस के बारे में तो एडमिशन के टाइम और उसके बाद हर साल के स्टार्टिंग में तुम्हें जो है टेन थाउजेंड की पे कर टेन थाउजेंड पेमेंट करना पड़ता है और जो मंथली पेमेंट है वो है वन थाउजेंड रुपीज़। तो एक साल का टोटल तुम्हारा हो गया ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़। और मेस के खाने के लिए कभी कभार एक्स्ट्रा चार्ज वो लोग कर लेते हैं, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी थोड़ा ज़्यादा है, you know. एक साल में ट्वेंटी टू थाउजेंड पेमेंट करना और मेस के खाने के लिए भी थोड़ा बहुत तुम्हें पे करना पड़ता है। ब-, तो टोटल तुम्हारे hostel हो गए H one, H two and H three और तीनों के तीनों गर्ल्स hostel हैं। बात करें अगर खाने की, देखो यार तुम्हें पता ही है hostel का खाना कैसा है। अगर hostel वन की बात करूँ तो यार एच वन में खाना लगभग ठीक ठाक मिल जाता है। तो स्टूडेंट्स बताते हैं, जो स्टूडेंट्स वहाँ पे रह रहे हैं, खाना खा रहे हैं, वो लोग बताते हैं कि हमारे यहाँ खाना ठीक ठाक मिल जाता है। बट जो एच टू hostel है, hostel नंबर दो, एच टू hostel में खाना इतना ठीक ठाक नहीं मिलता है। बाकी एच थ्री का तो मुझे पता नहीं। और अगर मैं बात करूँ यार रूम्स की, तो यार तीन बेडरूम के हिसाब से काफ़ी स्पेशियस रूम है, जगह तुमको भरपूर मिलेगा यहाँ पे। और जो hostel का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी हद तक सही है। और सबसे ख़ास बात यह है कि जो तीनों hostel है, H one, H two and H three, वो तीनों hostel अपने campus के अंदर ही है, तो ये एक प्लस पॉइंट है तुम्हारे लिए, ठीक है। I hope कि मैंने सारी चीज़ इस video में कवर की होंगी and thank you so much for watching this video. अगर तुम्हें मेरी मेहनत अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ चैनल को subscribe कर देना और video को लाइक कर देना, ठीक है। अगर इस video को रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है तो मैं डेफिनेटली किसी और कॉलेज के ऊपर भी डिटेल्स में रिव्यू लेकर आऊँगी। सो या अगर तुम्हें किसी और कॉलेज के बारे में डिटेल में रिव्यू चाहिए तो नीचे कमेंट कर देना, और यह तरह का क्वेरी हो या फिर क्वेश्चन हो तो मुझे instra पे dm कर देना, ठीक है। सो मिलते हैं ऐसे ही किसी video में। Till then stay blessed and bye bye.